हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास चाहे आप टेंथ में हो, इलेवेंथ या ट्वेल्थ में हो, ये आज का जो टॉपिक है छोटा सा बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन आता है टेंथ और इलेवेंथ में, खासतौर से ये ट्वेल्थ वाले बच्चे भी तैयार कर सकते हैं क्योंकि ये एक बेसिक चीज़ें हैं, basic chemistry के अंतर्गत आता है। वास्तव में मैंडलीफ की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो पाँच से छह डिफरेंस आपको समझाने वाला हूं, वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। चलिए मैंडलीफ की आवर्त सारणी की बात करें तो मैंडलीफ की आवर्त सारणी पहले दिया गया, बाद में आधुनिक आवर्त सारणी को दिया गया, ये सबको पता है। तो मैंडलीफ ने पहले बनाया, अपने अनुसार तत्वों को सुव्यवस्थित किया और वास्तव में यदि कहा जाए तो मैंडलीफ ने ही एक बेस दिया, नींव दिया। यदि मैंडलीफ ने ऐसा आवर्त सारणी नहीं बनाया होता तो आधुनिक आवर्त सारणी को बनाने में उतना सहूलियत ना हो पाती और ना ही उतना अरेंज हो पाता। लोगों का मानना है कि आधुनिक आवर्त सारणी ही सब कुछ देना है, वास्तव में ऐसा नहीं है। देखो यार भाई, जब कोई चीज बेसिक बेस बन जाता है तो उसके ऊपर कोई भी चीज बनाना आसान हो जाता है। जैसे आप यदि घर बना रहे हैं, नीचे का तल यदि बना हुआ है तो ऊपर का आप आसानी से बना सकते हो। तो वही हुआ है, है ना, आधुनिक आवर्त सारणी के साथ। मतलब बेस तो मैंडलीफ ने बना दिया, बाद में मोस्ले ने उसको, है ना, दे दिया। तो इनमें क्या क्या सुधार हुआ, वही डिफरेंस है। तो मैंडलीफ की आवर्त सारणी की जब आ, बात हो रही थी उस समय तक में तिरसठ तत्वों को खोजा जा चुका था, मतलब तिरसठ तत्व थे उस टाइम पे, इसलिए उन्होंने तिरसठ तत्वों के आधार पर ही तत्वों को व्यवस्थित किया। तो उस समय तक तिरसठ तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के आधार पर व्यवस्थित किया था, लेकिन मैंडलीफ ने परमाणु द्रव्यमान के आधार पर व्यवस्थित किया था। वहीं यदि आधुनिक आवर्त सारणी की बात की जाए तो आधुनिक आवर्त सारणी में 118 तत्वों को रखा गया, लेकिन ये परमाणु द्रव्यमान में नहीं बल्कि परमाणु क्रमांक के आधार पर व्यवस्थित किया गया। ये मेन डिफरेंस है कि मैंडलीफ के आवर्त सारणी में आप लोग लिखते हो, लिखते हो तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होता है। वहीं पर आधुनिक आवर्त सारणी में आप लिखते हो तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होता है। पहला डिफरेंस हो गया आपका कंप्लीट। दूसरा देखें, इस आवर्त सारणी में आठ ऊर्ध्वाधर स्तंभ हैं, मतलब मैंडलीफ की आवर्त सारणी में आठ ऊर्ध्वाधर स्तंभ हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी में अब अठारह ऊर्ध्वाधर स्तंभ हैं जिन्हें वर्ग कहते हैं और इसमें सात आवर्त हैं। क्लियर? तो मैंडलीफ की आवर्त सारणी में सात इस ऊर्ध्वाधर स्तंभ जिन्हें वर्ग कहते हैं, जबकि आधुनिक आवर्त सारणी में अठारह ऊर्ध्वाधर स्तंभ हैं। अगला देखिए, तत्वों के समस्थानिकों को सारणी में स्थान नहीं मिल सका। मतलब जैसे मैंडलीफ ने जब तत्वों को व्यवस्थित किया तो अलग-अलग परमाणु समस्थानिक क्या कहलाता है, जिनके परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन परमाणु भार अलग-अलग हो, समझ रहे, तो समस्थानिक कहलाता है। तो समस्थानिकों का जो उचित स्थान उन्होंने नहीं दे सका, जबकि जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें तत्वों के समस्थानिकों को सारणी में उचित स्थान प्राप्त हुआ है क्योंकि उनमें परमाणु क्रमांक एक समान होते हैं, ऐसा, ठीक है। चलिए चौथा नंबर देखिए, रासायनिक दृष्टि से असमान तत्वों को एक साथ रखा गया था। मतलब मैंडलीफ की आवर्त सारणी में जो तत्व थे यदि वो रासायनिक गुण में समानता प्रदर्शित करते थे फिर भी साथ रख दिया गया था, जबकि जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें जो है रासायनिक दृष्टि से असमान तत्वों को अलग अलग वर्गों में स्थान दे दिया गया। जैसे देखते हैं धातु तत्वों को अलग किया गया है, अधातु को अलग किया गया, संक्रमण धातुओं को अलग कर दिया गया, तो इनमें सब अलग अलग कर दिया गया। ठीक, अगला है आपका सभी संक्रमण तत्वों को एक ही वर्ग में, अर्थात यहाँ पर देख सकते हैं सातवें वर्ग में रख दिया गया था, जबकि इसमें संक्रमण तत्वों को वर्ग तीन से बारह में रखा गया है। मतलब संक्रमण तत्वों को डी ब्लॉक के तत्वों में व्यवस्थित किया गया है। तो कहाँ से कहाँ तक रखा गया है स्टूडेंट? तो रखा गया है तीन से बारह, क्योंकि टोटल दस होते हैं, दस वर्ग हैं संक्रमण तत्वों में, क्योंकि एक श्रेणी में दस तत्व ही हैं, जैसे three D, four D, five D, six D होता है, तो तीन से बारह तक रखा गया है। ठीक, अगला देखिए, उत्कृष्ट गैसों को इस सारणी के बनने तक खोज नहीं हो पाई थी, इसलिए इनके लिए रिक्त स्थान छोड़ा गया था, लेकिन जो मैंडलीफ की आवर्त सारणी में उत्कृष्ट गैसों को प्रदर्शन नहीं किया गया था। ठीक है, जबकि आधुनिक आवर्त सारणी में अठारहवें समूह में उत्कृष्ट गैसों को सुव्यवस्थित रूप से रखा गया है। तो इस प्रकार से आपके छह तो डिफरेंस कंप्लीट हो गए। एक और डिफरेंस लिखना है तो लिख सकते हैं, जैसे मैंडलीफ की आवर्त सारणी में कुछ ऐसे तत्वों को व्यवस्थित कर दिया था कि जिनका परमाणु द्रव्यमान उनको पहले रख दिया गया था और कुछ कम वाले को बाद में रख दिया गया था। लेकिन जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें निश्चित क्रम है। यदि परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम पर व्यवस्थित किया गया है तो ऐसा कोई भी परमाणु क्रमांक नहीं है जिसका मान अधिक हो पहले हो और कम वाला बाद में हो। तो ये सातवां डिफरेंस था। तो इस प्रकार से जो टेंथ क्लास में भी क्वेश्चन आता है मैंडलीफ की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में तुलना, तो टेंथ वाले बच्चों के लिए तो काफ़ी हेल्पफुल होगा। इलेवेंथ में तो बिल्कुल ये डिटेल से ही दिया है, लेकिन ये कुछ चीज़ें बुक्स में नहीं मिलती हैं, इसलिए मैं कोशिश किया कि ये आप लोगों को दे सकूं। जो भी मेरे साथ बच्चे जुड़े हुए हैं, जो भी मेरे चैनल रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं, उनका मैं सदा आभारी रहूँगा। और स्टूडेंट आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहें, कामना है मेरा कि आप लोग अच्छे से, है ना, शिखर तक पहुँचे। तो आशा और उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी, पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।